हम लोग डेली जो पाँच मिनट के लिए जो प्रैक्टिस सेशन करते हैं, इसका सिर्फ एक ही पर्पस है कि हमारा ब्रेन जो है ट्रांसलेशन को इंपॉर्टेंस दें, हमारा ब्रेन जो है ट्रांसलेशन की अहमियत को समझे और हम ट्रांसलेशन के बेसिस पर अपने आप को अच्छा से अच्छा इंप्रूव करें। चलिए मैं नेक्स्ट सेंटेंस आपसे पूछना चाहता हूं, अब वहां कैसे जाओगे? अब वहां कैसे जाओगे? How will you go there. आप पढ़ाई कैसे करोगे? How will you study. आप पढ़ाई कैसे कर रहे हो? How are you studying. आप english कैसे सीख रहे हो? आप english कैसे सीख रहे हो? How are you learning English. How are you learning English. क्या आप english सीखते हो? Do you learn English. क्या आप पढ़ाई कर सकते हो? Can you study. क्या आप दौड़ रहे हो? Are you running. क्या आप दौड़ते हो? Do you run. क्या आप इस काम को करोगे मेरे साथ? Will you do this work with me. Will you do this work with me. क्या आप सोचते हो? Do you think. क्या आप पहले सोचते हो फिर करते हो? Do you first think. Do you first think then do. No, मैं पहले सोचता हूं फिर करता हूं। यस, हाँ मैं पहले सोचता हूं। Yes, first I think then I do. तो आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा determiners. एडजेक्टिव में एक टॉपिक आता है जो बच्चों को पढ़ाना बहुत जरूरी होता है, that is called determiners. अब भाई आप सबसे पहले तो ये समझो determiners इन्हें क्यों कहते हैं। In Hindi they are called निर्धारक। जी हाँ भाई, इन्हें हिंदी में हम लोग कहेंगे निर्धारक। <clears throat> तो determiners पढ़ाने से पहले उनको सबसे पहली चीज जो आपको सिखानी है वो सिखानी है नाउन। उनको आपको बताना है कि भाई नाउन एग्जैक्टली होता क्या है, क्योंकि नाउन को समझे बिना वो determiners अगर आप उनको पढ़ा दोगे तो उनको कभी समझ में नहीं आएगा। उनको बताओ नाउन कितने प्रकार के, तो बोले दो प्रकार के। कौन कौन से? तो बोले काउंटेबल और दूसरा तो बोले कौन सा? अनकाउंटेबल। अब बोले काउंटेबल नाउन कितने, तो बोले दो। कौन कौन से? तो बोले सिंगुलर नंबर, प्लूरल नंबर। ये इस तरीके का एक चार्ट तो आप बना ही ले, और ये चार्ट आप सबको बनाते हुए आना चाहिए अगर आप टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम कर रहे हैं तो। ये नाउन, नाउन के दो प्रकार, countable, uncountable, singular number, plural number और ये अनकाउंटेबल। उनको ये भी बताओ कि अनकाउंटेबल नाउन को कभी भी प्लूरल नहीं करते, अनकाउंटेबल नाउन हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होता है। अनकाउंटेबल नाउन को प्लूरल नहीं किया जाता, यह हमेशा सिंगुलर फॉर्म में रहता है। आपको अपने स्टूडेंट्स के दिमाग में ये चीज फिट कर देनी है। तो बोले सर अनकाउंटेबल नाउन के साथ क्या हमेशा सिंगुलर वर्ब लगेगी? बोले हाँ, यस। बोले कोई भी अनकाउंटेबल नाउन सिंगुलर फॉर्म में होता है, that is why उसके साथ में जो वर्ब हम लोग यूज करेंगे वो भी कौन सी होगी? सिंगुलर होगी, है ना। इस तरीके से अब उनको बताओ क्या काउंट सिंगुलर है क्या प्लूरल है। उनको बताओ कि बॉय, तो बॉय का प्लूरल क्या होता है? बॉयज। गर्ल, गर्ल का प्लूरल क्या होता है? गर्ल्स। एप्पल, एप्पल का प्लूरल क्या होता है? एप्पल्स।
You know, तो ये आपके सिंगुलर काउंटेबल नाउन, ये आपके प्लूरल काउंटेबल नाउन और ये आपके अनकाउंटेबल नाउन। अब अनकाउंटेबल नाउन जिनको हम गिनते नहीं है, गिनते तो लेकिन किसी इकाई से, यूनिट से, डायरेक्ट नहीं गिनते। जैसे मिल्क, आप डायरेक्ट नहीं गिनते, एक दो तीन, आप लीटर से इसका मेजरमेंट करते हैं। ऐसे ही वाटर, ऐसे ही मनी, मनी भी अनकाउंटेबल है क्योंकि इंडिया में मनी रुपीस से काउंट होती है, अमेरिका में डॉलर से काउंट होती है, अलग-अलग कंट्री में इसकी अलग-अलग करेंसी है, अलग-अलग यूनिट है। And that is why money जो है वो भी क्या माना गया है, अनकाउंटेबल माना गया। इसके बाद में ऐसे और भी काफी सारी चीजें हैं जो अनकाउंटेबल होती है, जैसे एयर हो गई, फायर हो गई, आयरन हो गई, और जो चीजें लिक्विड फॉर्म में होती है, सॉलिड फॉर्म में होती है, वो सभी के सभी जो है, मेटल हो, नॉन मेटल हो, all this things are actually uncountable क्योंकि इनको आप गिन नहीं सकते। यह आपने अपने स्टूडेंट्स को सिखा दिया। determiners जो कि किसकी कैटेगरी में आते हैं, एडजेक्टिव की कैटेगरी में। इसमें उनको बताओ सबसे पहले Many और Much, फिर बताओ उनको Few एंड Little. और Few और Little समझा रहे हो तो इसके लगे हाथ ये भी समझा दो कि few, a few and the few, तीनों में क्या अंतर है। ऐसे ही उनको ये भी समझा दो Little, अ Little और द Little, इन तीनों में क्या डिफरेंस है, ये भी उनको उसी वक्त समझा दो। फिर उनको समझाओ Each एंड every. ये देखो, ये चार पांच चीजें आपको determiners में बतानी होती है। उनको समझाओ सम एंड एनी, सम कहां यूज करना है, एनी कहां यूज करना है। उनको बताओ ए कहां यूज करना है, एन कहां यूज करना है, द कहां यूज करना है, क्योंकि ये भी आपके determiners होता है। तो इतना सारा कंटेंट आपके determiners में आता है जिसमें है many, much, few, little, few, a few, the few, तीनों में क्या डिफरेंस है, little, a little, the little, तीनों में क्या डिफरेंस है। इसके बाद each, every, some, any, a, an और द, ये सारा का सारा कंटेंट आपको उनको बताना है डिटेल में। और ये बताना है कि जितना भी कंटेंट है अगर ये determiners के साथ यूज हो रहा है तो आपको याद रखना है कि इनका उपयोग हमेशा किसके आगे होगा, नाउन के आगे होगा। ऑलरेडी नाउन का जो सेशन मैंने आपको टीच किया था, सारी चीजें डिटेल में बताई है मैंने कि नाउन को कैसे आप यूज करते हो, नाउन को कैसे आप समझते हो, नाउन को किस तरीके से हम लोग यूज करते हैं, वो सारी की सारी चीजें जो है आपकी इसमें यूज होती है। तो हम लोग शुरुआत सबसे पहले कर रहे हैं Many और Much से। तो मुझे लगता है मैं ज्यादा आपको इसको इंपॉर्टेंस आपको देनी है। आपको अपने स्टूडेंट्स को सिंपल शब्दों में बताना है कि भाई Many का उपयोग होता है किसके आगे, Many का उपयोग होता है प्लूरल काउंटेबल नाउन के आगे। Many का उपयोग कहां करते हैं आप, प्लूरल काउंटेबल नाउन के आगे। ये रहा प्लूरल, ये रहा काउंटेबल, ये रहा नाउन, इसके आगे आपको Many लगाना है। बाकी Many का उपयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन के आगे नहीं होगा। Many boy, many girl, many apple नहीं होगा, many boys, many girls, many apples ही होगा। दूसरी बात, Much का उपयोग कहां करना है आपको, Much का उपयोग आपको करना है singular countable, singular uncountable noun, मतलब अनकाउंटेबल नाउन के आगे। Much milk, much water, much money, much air, much fire, much iron, much gold, जो भी है much के सेंस में आपको इसको यूज करना है क्योंकि वो अनकाउंटेबल है। Many और much का उपयोग आप समझ ही गए होंगे किसके लिए होता है। Many और much, many और much होता है ज्यादा के अर्थ में होता है, ठीक है। Many मतलब होता है कई, और much का मतलब भी होता है ज्यादा, ठीक है ना। जैसे मैंने कहा आ, उसके पास ज्यादा पानी नहीं है, तो आप english में सेंटेंस बनाएंगे, she does not have much water. आज क्लास में कई स्टूडेंट्स एब्सेंट हैं। Today many students are absent in the class, और you can say there are many students absent in the class today. So इस तरीके से आप इसको बनाते हैं। तो many मतलब होता है कई, कई लड़के, कई लड़कियां, कई एप्पल, और much milk, much water, much money. इसके बाद नेक्स्ट है आप लोगों का few. अच्छा, few और little दोनों का मतलब आप लोग समझते होंगे। Few मतलब भी थोड़ा, little मतलब भी थोड़ा। आपको ये उनको बताना है कि भाई few जो है वो आपका कहां यूज होता है। उनको बताओ कि few जो है जहां many आप यूज करते हो ना वहां few यूज करते हैं, मतलब काउंटेबल के साथ few लगाना है। और वही काउंटेबल भी कौन सा, प्लूरल काउंटेबल है। मैंने कहा कई लड़के तो many बॉयज, और मैंने कहा थोड़े लड़के few बॉयज। मैंने कहा थोड़े लड़के इस बारे में जानते हैं, few boys know about it, few boys know about it. थोड़े लड़के कल एब्सेंट थे, few boys were absent yesterday. कई लड़के कल एब्सेंट थे, many boys were absent yesterday. तो कई थे कल एब्सेंट, तो many बॉयज। और जब थोड़े लड़के थे एब्सेंट तो few बॉयज। अभी मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि few, a few, the few में क्या डिफरेंस है, वो देखेंगे हम लोग अभी। अभी आप लोग यहां देखें, जब यहां इसका यूज हो गया तो little कैसे यूज होगा। Little का उपयोग होता है थोड़ा, जिसे मैंने कहा भाई थोड़ा नॉलेज, little नॉलेज, थोड़ा पानी, little water, give me little water, ठीक है, मुझे थोड़े पैसों की जरूरत है, I need little money, can you give borrow me, can you give me, you know. तो इस तरीके से आप लोग यूज करते हैं इसको। तो ये था many, much, few, little. अब मैं आगे आपको बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी लेकर चल रहा हूं, वो है आप लोगों का few, a few, the few, little, a little, the little की ओर। तो बिल्कुल आप लोग ध्यान दें। सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं few, फिर, फिर हम लोग देखेंगे, मैं चाहता हूं ऐसा आप समझे इसको, few and the few.
ठीक है, अब आप यहां पर सबसे पहले few को समझे, उसके बाद फिर मैं little, अ little और the little भी उसके नीचे समझा दूंगा। अगर आपको few, अ few और the few समझ में आ गया तो आपको अपने आप में little, अ little और the little अपने आप आपको समझ में आ जाएगा। या फिर अगर मैं आपको little समझा दूं तो आपको few समझ में आ जाएगा। देखो कैसे, little से देखते हैं। Little का मतलब भी होता है थोड़ा और few का मतलब भी होता है थोड़े या कम, है ना। अब जैसे मैंने कहा she has little water, इसका मतलब क्या होगा बताएं आप सबसे पहले तो। She has little water का मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा उसके पास थोड़ा पानी है, इतना पानी न के बराबर बहुत ही कम है। तो आप कहोगे english में she has little water, she has little information, she has little knowledge. तो ये जो सिचुएशन है आप लोगों की, she has little water, she has little knowledge, आप देख सकते हैं she has little knowledge. तो हम ये नॉलेज, ये इन सब के साथ little यूज कर रहे हैं क्योंकि ये जो इंफॉर्मेशन है बहुत ही कम है। अब अगर आप सेंटेंस को आगे बढ़ाओगे ना तो आपको क्या बोलना होगा पता है, she has little water, she has little water, she can't give you for drinking. उसके पास बहुत ही कम पानी है, न के बराबर, वो आपको पीने के लिए नहीं दे सकती। दूसरा, she has little knowledge, she can't understand this topic because she has little knowledge. उसके पास थोड़ा नॉलेज है, बहुत ही कम है, न के बराबर। तो इस तरीके से आपका होता है न के बराबर, मतलब नेगेटिव मीनिंग देता है, इतना कम कि वो नेगेटिव मीनिंग देता है। और दूसरी ओर जब हम बात करते हैं अ little की, तो अ little मतलब थोड़ा, इतना कि काम चल जाए। जैसे अब इसी सेंटेंस को मैं लिखता हूं, ध्यान देना। मैंने कहा she can give you some water to drink as she has a little. अब इस सेंटेंस को आप ध्यान से देखो, she can give you some water for drinking as she has a little. या हो सकता है कि आप यहां देखोगे सर सम का उपयोग कर दिया, तो मैं इस सेंटेंस को उल्टा करके लिख देता हूं ताकि आप अच्छे समझ जाओ। She has a little water, she can give you, ठीक है, she can give you some water to drink, ये भी मैं लिख सकता हूं, या she can give you, बस यहां पर मैं फिनिश कर सकता हूं, बात वही है। तो she has, अब देखो मैंने यहां क्या यूज किया, a little. She has a little water मतलब उसके पास थोड़ा पानी है, and she can give you, और वो आपको दे सकती, मतलब इतना पानी कि वो आप पी सकते हो, इतना तो है उसके पास।
ऐसे ही मैंने कहा she has little money to spend, मतलब उसके पास बहुत ही कम पैसा है खर्च करने के लिए। और यहां पर she has a little money to spend and she can buy it, है उसके पास थोड़ा पैसा, वो खरीद सकती है। She has a little knowledge about this topic, उसके पास इस टॉपिक के बारे में थोड़ी इंफॉर्मेशन है, मतलब एकदम ना के बराबर होगी तो क्या बोलेंगे, she has a little information, she has little knowledge. But अगर थोड़ी इंफॉर्मेशन है इतनी कि जो काम चल जाए तो आप बोलोगे she has a little knowledge about it, उसको इस बारे में थोड़ा ज्ञान है, she can explain it, वो समझा सकती है। तो ये पॉजिटिव मीनिंग है। लेकिन जब आप कहते हो she has little knowledge about it, she can not explain, तो वो नेगेटिव मीनिंग दे रही है। तो यहां पर जिसमें नेगेटिव मीनिंग आ रहा है वो बहुत कम मात्रा में, इसलिए आपको लगाना Little, और जो ज्यादा मात्रा में थोड़ी वहां लगाना अ Little, और जितना है उतना सब कुछ वो लगाना है आपको किसमें, the little में। जिस देखो मैंने कहा जो थोड़ा बहुत पानी, the little water, जो थोड़ा बहुत पानी, the little water, ये देखो that relative pronoun अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा था हमने, the little water that she had, जो थोड़ा बहुत पानी उसके पास था, she has drunk it, उसने उसे पी लिया। Now she has no more water, now she has no more water, अब उसके पास कोई और पानी नहीं है, नहीं बचा है। So the little knowledge that you have, the little information that you have, the little, um, uh, what I can say, water that she had, you know, all these things are actually showing कि जो थोड़ा बहुत, जितना है उतना सब कुछ, उसके सेंस में the little आप यूज करते हैं। तो अब आप देखो यहां पर Little थोड़ा, अ Little थोड़ा, थोड़ा सा आप कह सकते हो, एंड the little थोड़ा बहुत, जितना उतना सब कुछ। अब इसी तरीके से अगर मैं आपको few, अ few और the few बताऊंगा तो आप समझ जाओगे। Little अनकाउंटेबल के साथ लग रहा था, few किसके साथ लगेगा, काउंटेबल के साथ। कैसे? मैंने कहा भाई मेरे थोड़े दोस्त हैं लेकिन अच्छे हैं, I have few friends, मतलब बहुत ही कम, दो तीन चार बस, बात ज्यादा नहीं। I have few friends but they are my best one, लेकिन वो बेस्ट है, बहुत अच्छे, घनिष्ठ है, क्लोज है, ठीक है ना। और आपने कहा I have a few friends and they will be here to help me, मेरे पास हैं थोड़े बहुत मेरे दोस्त, वो आएंगे मेरी मदद करने के लिए। तो अ few फ्रेंड्स मतलब थोड़े फ्रेंड्स हैं मेरे पास, संख्या में ज्यादा है मतलब वो कुछ। And the few friends that I had, that I used to have, they now left the city.
उन्होंने अब शहर को छोड़ दिया है, they don't live here. जो थोड़े बहुत दोस्त मेरे थे यहाँ पर वो शहर छोड़कर चले गए हैं। Now they don't live here, they have settled somewhere else, you know. तो इस तरीके से आपका यूज होता है। ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, ये चीज हमको समझ में आ गई, little a little the little समझ में आ गया है। और अब हमारे पास नेक्स्ट है each and every, some and any, और फिर है ए एंड द, ठीक है ना। तो ये तीन चीजें हम लोगों को स्टडी करनी है। तो चलो हम लोग बात करते हैं सबसे पहले each और every के बारे में। तो मैं चाहता हूं अब हम थोड़ा सा बुक की भी हमारी हेल्प लें, क्योंकि क्या है कि भाई बुक में भी काफी सारा कंटेंट दिया है। यहां से देख लो आप, each का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन के आगे प्रत्येक के अर्थ में दो या दो से अधिक काउंटेबल नाउन के लिए किया जाता है। पहली चीज, एक है each और एक है आपका each ऑफ, ठीक है ना। ये देखो नीचे लिखा हुआ है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट आप लोग प्लीज यार इसको अच्छे से बिल्कुल हल्के में मत लेना। तो each के बाद में आपको सिंगुलर नाउन लगाना है, किसका यूज करना है, सिंगुलर नाउन। और each ऑफ के बाद में आपको लगाना है प्लूरल नाउन। दोनों के उपयोग को बहुत अच्छे से समझो किस तरीके से आपका वर्क कर रहा है। मैंने कहा भाई each मतलब होता है प्रत्येक, जैसे मैंने कहा ध्यान देना, प्रत्येक लड़का जो है अपना काम कर रहा है, each boy is doing his work. दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान देनी है वो क्या है कि भाई each के साथ में आपने बॉय तो लिखा ही है, वो आप भी क्या लगाई, सिंगुलर लगाई, is doing his work himself. अब आप देखो प्रत्येक लड़का अपना काम स्वयं कर रहा है। तो आप यहां पर एक चीज नोटिस करेंगे, यह हमने बॉय लिखा singular noun, singular verb, singular possessive और हिमसेल्फ सिंगुलर रिफ्लेक्सिव। यस, तो यहां पर आप अगर केयरफुली देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये सारी सिचुएशन में हमने सिर्फ और सिर्फ सिंगुलर को ही यूज किया है। और जब मैं बोलूंगा आपसे each ऑफ द बॉयज, तो यहां पर याद रखना आपको बॉयज लेना है, जब ऑफ लगेगा तो यहां पर बॉयज लेना है। every का प्रयोग प्रत्येक के अर्थ में, प्रत्येक या हर के अर्थ में दो या दो से अधिक काउंटेबल नाउन के लिए किया जाता है। जैसे every boy of this class is very intelligent, हर लड़का इस क्लास का बहुत ही इंटेलिजेंट है। Every politician is not corrupt, her politician corrupt नहीं है। तो every का प्रयोग nearly, almost, practically, without exception के बाद होता है, इसमें each का प्रयोग नहीं होता है। तो ये थोड़ा सा आप याद रखें कि every का प्रयोग क्या होता है, नियरली आ जाए आपके सेंटेंस में, ऑलमोस्ट आ जाए, प्रैक्टिकली आ जाए, विदाउट आ जाए, या कोई एक्सेप्शन जो होता है वो आ जाए, तो वहां आपको each नहीं लगाना होता।